हेलो फ्रेंज वेलकम टू मैं यूटूब चैनल एवी अकडमी दोस्तों मैं हूँ सोथ और आप सभी का शवागत है मेरी यूटूब चैनल एवी अकडमी के साथ दोस्तो आज का हमारा सिसन स्टार्ट होगा शीडीपी का शीडीपी के अंतरगत आज हम लोग इंपॉर्टेंट को डिस्कस करेंगे जो कि सीट्विट के एक्जाम के पॉइंट अभी उसे बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारी यूट और आर्थिक रूप से बंचित प्रिष्ट भूमी से आने वाले बच्चों को कक्ण्छा के महाल की अविशक्ता होती होती है सब्सक्राइब आप्सब्स देखतें आपसं क्या हैं मारे पहला प्धा है उप्चास करता है ताकि वे मुखे धारा की भासा सण को हरा हैं तो कहीं भी सही नहीं एंटो हमारे राव स्गलत होगा है विन係ňन करना इसकी नहीं प्रुथा हिए नहीं मानना उसका कटाक्षी करना ती हमारा ही नहीं होगा ही यहां पर यह बात रहात है की उनकी व्हाशा को प्रुथ साहित किया जाए उपयोग गतने पिकरने ङस हमारा ओप्सक्वाजित करना लिए हमारा वर्गी करें तो यह भी सही नहीं है बच्चों के छमताओं पर वर्गिक्रित करना अलग अलग स्रेणियों में अगर बाट देंगे तो जो तीज बच्चा और कमजोर बच्चा के बिच में और भी भिंता बढ़ती जाएगी तो हम स्रेणिया में नहीं बाट सकते हैं ठीक है हर किसी का अलग अलग भिंताएं मिलती हैं लोगों में तो इसका यह मतलब ने किम क्लास में अलग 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 श्रेणियों में बच्चे को बांट देता यह भी हमारा सही जवाब नहीं है और अच्छा विवहार सिखाता है और अप्सट नमर डी है उनके सांस्क्रितिक और भा प्रतिभाशाई ज्यान को महत्व देता है तो उनका उप्योग करता है तो यही सही होगा चली नेक्ष कोश्चन देखते हैं हम नेक्ष कोश्चन हमारा कह रहा है कच्छा में स्रीज नातमक्ता और प्रतिभाशाली बच्चों के लिए आवश्यक हस्त शेप निर्भर करता है क्या आवश्यक हस्त शेप निर्भर कर रहा है तो देखते हैं हम लोग तो चली देखते हैं कोश्चन देख लिए आप्सन देखते हैं आप्सन नमर उनके प्रती नहीं होने के नाते पर आप्सन नमर वी उन्हें अन्ने बच्चों को पढ़ाने की जिम्यदारी देने पर आप्सन नमर शी है हमारा एक नमर आप्सन नमर शी है हमारा सिंच्च्च द्वारा अनुकुलित और प्रीरक निर्देशन तरीके के उपयोग पर option number D है उन्हें अतरिक्त समय दिये जाने पर तो पताईए जवाब क्या होगा हमारा तो हमसे question क्या पूछ रहा है question यही पूछ रहा कि कक्छा में स्रिजनात्मक्त और प्रतिवासाली बच्चों के लिए आवस्यक हस्तिचे पर निर्भर करता है option number C हमारा सही होगा सिख्षक दोर अनुकुलित और प्रेरक निर्देशन तरीके के उपयोग पर option number C सही next question देखते हैं हम question number third है अति समवेदन सिल बच्चों को सीखने में मदद करने के लिए निमनलिखित में से कौन सा तरीका उपरियुक्त नहीं है कौन सा तरीका उपरियुक्त तरीका नहीं है question number negative पूछ रहा है option number A है उनके दैनिक काडिक्रम ने सारीरिक गतिविधी का समवेस option number B है बेचैन होने पर अक्षर उन्हें फटकार लगाना तो बताइए कि फटकार लगाना कहीं से भी सही है नहीं है negative answer है question क्या करें इसको फिर से समझते अति समवेदन सिल बच्चों को सीखने में मदद करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तरीका उपरिक तरीका नहीं है अच्छा question हमारा negative ही पूछ रहा है sorry हम गलत बता दिये question हमारा negative पूछ रहा है तो जब आप भी negative होगा उन्हें के दैनिक कारेकरम में सारीरिक गतिविधी का समवेस तो ही हमारा positive answer है फिर next है बेचायन होने पर अक्सर उन्हें फटकार लगाना यही हमारा negative answer है जो हमसे question पूछ रहा है वही तो जब आप भी यही होना चाहिए लिक next option देख लेते हैं हम लोग अपसे नमर सी है एक कारे को छोटी प्रवंदिये खंडों में तोड़ना option नमर डी है अधिगम के वैकल्पिक तरीकों की पेशकस तो option नमर बी जो होगा वही हमारा सही होगा इस question के मताबिक क्योंकि question हमारा negative है तो जबाब भी हमारा negative होगा तो option नमर बी हमारा इसका जबाब होगा कि बेचैन होने पर अकसर उन्हें फटकार लगाना यही answer है चले next question देखते हैं अलग-अलग सोच वाले पैटर्ण उन बच्चों की पहचान करते हैं जो option नमर इस स्रीजनात्मक है option नमर भी प्रत्यास्थाई प्रत्यास्थाई है option नमर शी विकलांग है option नमर डी डिसलेक्सिक है तो क्या जवाब होगा इसका जवाब होगा option नमर इस स्रीजनात्मक है तो वही हमारा जवाब होगा स्रीजनात्मक है चले next question देखते हैं निम्न लिखित में से कौन सा सिख्षक द्वारा कच्षा में बच्चों के लिए समश्या हल करने के तरीकों का वर्णर नहीं कर सकता ह देखें फिर से निजाटिव कोश्चन नहीं वाला कोश्चन को ध्यार नखिए अकसर बच्ची सी में गलती करते हैं तो आप लोगों को गलती नहीं करना है चले देखते हैं तो इसका option क्या कह रहा है एक नहां अपसे नमर ए है सोच विचार option नमर ए कह रहा है हमारा सोच विचार परिक्षन और विभिन उत्तरों जैसे शवदावली का प्रयोग करना ठीक है नेक्स है हमारा इसका अंसर अभिश्यरन उत्तर वाले प्रस्न पूशना option नमर ए किसी विशेश समस्य को हल करने के बाड़े में अपने विचार प्रक्रियाओं पर चर्चा करना option नमर डी है कुछ हल करती समय गलतियों को करने के प्रती इमंदार रहना option हमारा question पूशा है negative तो जवाब है हमारा negative होगा तो क्या जबाब होगा इसका option नमर बी अविश्यरन उत्तर वाले प्रस्न पूशना यह हमारा negative है question को मुताविक क्या ही answer होगा next देखते हैं हम लोग निमनलिखित में से निमनलिखित में से शमवेग है क्या है निमनलिखित में से कौन सा एक शमवेग है option ne tau e है हमारा ध्यान एक गया है तो अगर आप लोगों ने शमवेग से रेलिट्स वीडियो नहीं देखा है तो इसको देख केंग परिषास संवेग कितने प्रकार के होते होतें मैं डूगल के नुसार जो सम्वेग 13 प्रकार की है और उसकी मुल्प्रविर्ती है जो भी सम्वेग से रिलेटेड साड़ा उस वीडियो में दिया गया तो आप लोग CDP में उस वीडियो को देखे इस प्लेलिस्ट बना हुआ सम्वेग से रिलेटेड आपको मिलेगा बहुत ह क्लियर बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर किया गया तो आप लोग देख लिए हर साल सम्वेग से कोश्चन रहता ही रहता है चलिए नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं हम एक तीन साल का बच्चा बताता है कि दूद बूत पर एक मशीन दौड़ा दूद का उत्पादन होता निम्दलिखित में से कौन सा बच्चों की समझ का सबसे अच्छा स्पष्टिकरन प्रदान करता है तो कौन सा कर रहा है सो देखते हैं हमारा ऑप्सन है ऑप्सन नमर ए बच्चे के गायों बच्चों ने गायों को कभी नहीं देखा ऑप्सन नमर भी बच्चों को परिवार वाल बच्पे परिवार बच्चे को प्लेरक वातावरंवन प्रदान नहीं करता है दोनों एंसे गलत ऐसा कुछ ने बच्चे को दुनिया बच्चे सीखते अब लोकन करते हैं देखते हैं सीखते उस शीज को तो बच्चे अपने अनुभव के दोड़ा इस बात को अपने बात को डख रहे हैं तो हमारा जवाब सही होगा यही एंसर होगा तो इस शीज को आप लोग ध्यान लखिएगा चलिए नेक्स्ट कोश्चन निम्नलिखित में से कौन सा सिख्षक की भूमिका का सबसे अच्छा वर्णन करता है आपसन नमर ई है पाठिक्रम को समय पर पूरा करने के साथ साथ दोढ़ाने के लिए प्रयाप्त समय देना महत्पुर्ण होता है आपसन नमर बी देखते हैं क्या है कह रहा है आपसन नमर बी कह रहा है आडाम के लिए जगा बनाना जहां बच्चे शमवाद और पूश्टाच के माध्यम से सीखते हैं आपसन नमर शी है कक्षा में सिक्षक की सबसे महत्पुर्ण भूमी का अनुशाशन को बनाये रखना है आपसन नमर डी है एक सिक्षक को निरधारित पार्ठिपुश्टक का पालन करना चाहिए पूरा करने के साथ दोष्राने के लिए प्रयाप से समय देना तो इस सबसे ज़्यादा सही जो है इसमें जो option number B सही होगा आडाम के लिए जगह बनाना जहां बच्चे शमवाद और पूछताच के माध्यम से सीखते हैं यही सही होगा क्योंकि बच्चों के अनुकूल जगह बना देना जहां बच्चे सही तरीके से संवाद के जरिये और पूछताच के जरिये सीख सकते नेक्स्ट नमर नाएन निमनलीखित में से कौन सी कख्षा समरिद सिक्षा को प्रत्साहित करती है आपसन नमर ए अलमारी में अच्छी तरह संगठित समागरी वाली कक्षा जहां समागरी को सप्ता में एक बार मुक्त खेल के लिए बाहर लाया जाता हो आपसन नमर बी है हमारा पार्टे पूस्तक समागरी वाली कक्षा जिसमें प्रदरशित विबिन्य प्रकार की समागरी बच्चों की पहुंच से पढ़े हो ताकि समागरी लंबे समय तक चलती रहे आप्सन नमर डी है वा कक्षा जिसमें खुली गतिविधी कोने हो और विबिन प्रकार के बाल साहिते खुली ताक सेल्फ में रखी हो जो दीन के किसी भी समय प्राप्त कर सकता है तो क्या जवाब होगा हमारा इसको सही जवाब बताई है अप्रोग शही जवाब अप्सन नमर डी होगा चलिए नेक्स्ट कोश्यन पूछते हैं निम्दलिखित में से कौन सा कक्षा में पाठी पुस्तकों की भूमिका का सबसे अच्छा वर्णन करता है वे अध्ययन के पाठी क्रम के बारे में सिक्षकों और माता पिता के मार्ग दर्शन प्रदान करती है ऑप्सिन नमर बी है वे संसाधन रही संदर्व में सबसे अवश्यक अधीगम संसाधन बनाते हैं और संसाधन रही में से एक हैं और संसिन नमर आ sprechen क्षा में राजिया राश्डर में अधिगम में एक रूपता बनाए रखते हैं तो बताएगे क्या जवाब होगा सही जवाब क्या है हमारा इसका तो आपसे नमर शी हमारा सही है कि वे कच्छा में उपलब्द संसादन और संदर्ब समागरी में से एक हैं चलिए नेक्ष्ट देखते हैं कोशन क्या है कोशन नमर 11 है राष्ट्रिय नमर शी मानपताबाद और बेवहारबाद क्या जवाब होगा इसका और रचनाबाद हमारा सही होगा चलिए नेक्ष्ट कोश्चन देखते हैं कोश्चन नमर 12 कच्छा में बच्चे को प्रेडित समझा जा सकता है यदि कैसे प्रेडित समझा जा सकता है तो बताएगे जव सिक्षक से अस्पश्टी करन प्राप्त करने के लिए प्रस्न पूछते हैं और शी वे अच्छी तरी तरह से वर्दी पहनने स्कूल में आते हैं और अप्सन नमर डी वे कच्छा में अनुशाशन बनाए रखते हैं तो बताएगे जवाब क्या होगा इसका जवाब हमारा ब प्राप्त करने के लिए प्रस्न पूछते हो तब बच्चे अगर समझ रहे हैं प्रेरी तरह साथ हैनुशाशन को समझ रहे तो अराम से उसको हल्ड कर सकते हैं तो पता चलेगा कि हाँ बच्चे इसमें इंट्रेस्ट ले रहे हैं प्रेरी थेस्ट से तो हमारा जवाब ऑप्सन नमर बी सही होगा नेक्स्ट देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों के अधिगम में सुधार करने के लिए सबसे उपर युकते हैं अबसे नमर A कक्षा में सभी प्रकार की सिख्चन समागरी होनी चाहिए अबसे नमर B सिख्चक को वास्तविक जीवन इस्थिति पर बच्चों को एक दूसरे के साथ बाच्चित करने में मदद करनी चाहिए आप्सिन नमर सी नियमित मुल्यांकन परिक्षायोजित की जानी चाहिए आप्सिन नमर डी सिख्षा को विविन उदाहरनों और कित्रों का उप्योग करके विशे की व्याक्षा करनी चाहिए तो हमारा जवाब option number B होगा कि सिख्चों को वास्तविक जीवन इस्थितियों पर बच्चों को एक दूसरे के साथ बाचित करने में मदद करने चाहिए ताकि बच्चे और जादा सिख सके चलिए next question देखते हैं हम लोग next question है हमारा question number 14 question number 14 है अनुशासन जो अधिगम वातावरन में एक महत्वपूर्ण भूमी का निभाता है किस तरह की मदद करता है option number A सिख्षकों को निर्देश देने में option number B बच्चों को उनके पाठ रट कर याद करने में option number C बच्चों को अपनी सिख्षकों को वी नियमित और मॉनिटर करने के लिए option number D चुप्पी साधे रहने के लिए तो बताइए इसका जवाब क्या होगा option number C जो होगा जो हमारा सही है कि बच्चे को अपनी सिख्षकों को वी नियमित और मॉनिटर करने के लिए अनुशाशन और अनुशासन जो अधिगम में अधिगम वातवरन में एक महत्पून भूमिका निभास सकती है चलिए नेक्स देखते हैं कोश्चन नमर 15 क्या है हमारा अणवान सिक्ता और पडियावरन की भूमिका के बाड़े में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सकते है पडियावरन केवल बच्चों के भासा विकास में महत्पून भूमिका निभाता है अपसे नमर डी इसी है हमारा विकास के कुछ पहलू अन्वान सिक्ता और कुछ अन्य महत्पूर्ण से अधिक प्रभावित होते हैं अपसे नमर डी है सिखने और प्रदर्षन करने की एक बच्चे की छमता जीनों दोड़ा पूरी तरह से निर्धारित की जाती है तो बताईए कि जवाब हमारा क्या सही होगा कोशन हमसे क्या पूछ रहा है अनुवान सिक्ता और प्रियावरन की भूमिका के बाड़े में निम्दलिखित में से कौन सा कथन सही होगा आप लोग को म अंतर गती की बच्चों का विकास होता है उसमें अनुवान सिक्ता और प्रियावरन की हैज्वाप कोशिनम से क्या पूछ रहा है तो यहीं पूछ रहा कि अनुवानसिक्ता और पडियावरन की भूमिका के बाड़े में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है सो बताईए क्यों कि विकास के कुछ पहलू अनुवानसिक्ता और कुछ अन्य महत्वपुर्ण का मतलब है कि वातावरन से अधिक प्रभावित होता है तो इसमें देखिया उन्वानसिक्ता और वातावरन दोनों के बात की गई है और में ऐसा कुछ नहीं देखने को मिलना है तो हमारा जबाब जो होगा तो आपसे नमर सी सही होगा यह बहुत ही इस टाइप को कोश्चन भी हर साल पूछता है पूछता है सी ती तो दोस्तों उम्मीद करते हों कि हमारा एक लास आपको बहुत ही ज्यादा हेल को थैंक्स पूर वाचिंग मैं वीडियो